Jio air fiber ka password kaise change kare, how to change Jio air fiber Wi-Fi password. देखो गाइस, यदि आपने भी जियो का air fiber लगवाया हुआ गाइस password गाइस चेंज करना चाहता है तो गाइस आज के इस न्यू वीडियो में बताऊंगा कैसे गाइस जियो की air fiber ka password आप कैसे चेंज कर सकते हैं। तो बिना टाइम वेस्ट के वीडियो को स्टार्ट करता हूं गाइस, बहुत ही ध्यान से आपको देखना है। आपको बेसिकली क्रोम ब्राउजर में जाना है। जैसे ही क्रोम ब्राउजर में जाएंगे तो यहाँ पर सर्च बार का ऑप्शन मिलेगा, वहाँ पर क्लिक करना है और जियो लॉगिन ये आपको सर्च कर देना है। बहुत ही ध्यान से देख लेना गाइस, जियो लॉगिन मैंने सर्च कर दिया है। यहाँ पर जियो लॉगिन के ऑप्शन पर क्लिक करना है। उसके बाद में गाइस यहाँ पर आपको मोबाइल वाले सेक्शन पर क्लिक करके यहाँ पर आपको jio airfiber बिजनेस कोई भी ऑप्शन सेलेक्ट नहीं करना है। मोबाइल वाले ऑप्शन पर क्लिक करके यहाँ पर आपको अपना मोबाइल नंबर एंटर कर देना है, जिससे गाइस क्या होगा, आपका गाइस वही नंबर एंटर करके ओटीपी डालना है, जिससे गाइस यहाँ पर jio airfiber कनेक्ट यहाँ पर जुड़ा है जो कि आपका नंबर लिंक है। सो, जैसे ही गाइस आपका अकाउंट लॉगिन हो जाए, जिससे गाइस लिंक है आपका jio airfiber, वहाँ पर आपको एक स्विच अकाउंट का ऑप्शन मिल जाता है, वहाँ पर क्लिक कर देना। और गाइस यहाँ पर आपको jio airfiber नंबर का ऑप्शन मिल जाता है, तो वहाँ पर आपको उसको क्लिक करके यहाँ पर आपको ओपन कर लेना है। जैसे मैंने ओपन कर लिया है तो बेसिकली गाइस यहाँ पर देखो एक सेटिंग का ऑप्शन मिल जाता है, वहाँ पर क्लिक कर देना है। यहाँ पर आपकी पूरी डिटेल आई जो मैंने हाइड करके रखी हुई है। यहाँ पर आपको नीचे एक ऑप्शन मिलेगा माई डिवाइस का, क्लिक कर देना है और jio air fiber home router का ऑप्शन मिलेगा, वहाँ पर क्लिक कर देना है। जैसे ही क्लिक करेंगे तो गाइस आप देख पा रहे हो नाइन कनेक्टेड डिवाइसेस यहाँ पर शो कर रहा है। और आपको गाइस password change करना है तो गाइस वो मैं आपको बताऊंगा password kaise change किया करते हैं। तो यहाँ पर आपको air fiber का ऑप्शन मिल जाता है जो कि फाइव गीगा हर्ट्ज और टू पॉइंट फोर गीगा हर्ट्ज का ऑप्शन मिल जाता है। तो यहाँ पर आपको मैं क्लिक करता हूँ जो कि यहाँ पर फाइव गीगा हर्ट्ज दोनों का गाइस आपको चेंज करना है। यहाँ पर आपको एडिट password का ऑप्शन मिल जाता है, वहाँ पर क्लिक करना होगा गाइस। यहाँ पर आपको क्रिएट माई ऑन ये वाले ऑप्शन पर क्लिक करके यहाँ से आपको अपना password एंटर करना है, जो गाइस आप न्यू password बनाना चाहते हैं वो एंटर कर देना है। जैसे गाइस यहाँ पर मैं वही password एंटर कर रहा हूँ, उसके बाद में गाइस सबमिट कर देना है और गाइस यहाँ पर आपका password change हो जाएगा। यही करना है गाइस, जिससे गाइस यहाँ पर अपडेट आपका password हो जाएगा। और गाइस देखो यहाँ पर आपको गाइस ये वाला ऑप्शन मिल जाता है, दोनों एक 2.4 का एक और 2.5 का, तो दोनों में गाइस यहाँ पर आपको एडिट password करना है, तब जाके गाइस यहाँ पर आपका password change होगा jio airfiber का। उम्मीद करता हूँ वीडियो क्वेश्चन में आ गया होगा। और jio airfiber ka password गाइस ये 30 मिनट के अंदर अपडेट होता है, मैंने आपको बता दिया 30 मिनट के अंदर अपडेट होता है, नहीं तो उससे पहले गाइस चलता रहेगा। सो मिलता है इस इंटरेस्टिंग नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय दोस्तों।